गुड मॉर्निंग मेरे सभी साथियों। आपको जैसे पता है कि आपका सब्जेक्ट जो एफ एम एस एच है, उसमें एफ एम और एस एच दो पार्ट में वो डिवाइड है। फ्लड मैकेनिक्स और दूसरा है आपका सॉलिड हैंडलिंग। तो जो फ्लड मैकेनिक्स है, तो इसमें जो आपका फ्लड मैकेनिक्स का पोर्शन था उसमें आपके चार चैप्टर थे, वो चारों चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं। अब जो आपका पार्ट बचता है पार्ट बी, उस पार्ट बी में आपका सॉलिड हैंडलिंग वाला पार्ट स्टार्ट हो जाता है। सॉलिड हैंडलिंग के पार्ट में आपके जो टोटल पाँच चैप्टर हैं और वो आपका एक हिसाब से पूरा अलग सब्जेक्ट है, वो इतना ज़्यादा उसमें सिलेबस दिया हुआ है। तो जो आपका पहला चैप्टर है पार्ट बी का, उसका नाम है इंट्रोडक्शन बोल दिया जाए या यह बोल दिया जाए कि role of unit operation in industries, इसके बारे में आपका सिर्फ डिस्कशन करना है इसमें, जो हमारा पहला चैप्टर है। तो आइए देखते हैं पहले चैप्टर में जो आपका मेन रहेगा हेडिंग वो क्या रहेगा कि concept and role of unit operation in industries. देखिए प्रोसेस इंडस्ट्रीज़ में यूनिट ऑपरेशन की महत्वपूर्ण भूमिका है। अब क्या क्या रोल है आइए देखते हैं। देखिए यूनिट ऑपरेशन का मतलब क्या हुआ कि उसमें कई सारी हमारी यूनिट रहती हैं। जब जैसे कि जहाँ पे अगर हम लोगों को कुछ इनपुट सप्लाई करना है तो इनपुट यूनिट, फिर जब हमारा आउटपुट मिल रहा है तो आउटपुट यूनिट हो जाएगी, फिर क्वालिटी वाली यूनिट हो जाएगी, रॉ मटेरियल जहाँ रखा है वो एक अलग यूनिट है हमारी, है ना। और उसमें कई सारे ऑपरेशन परफॉर्म होते हैं, तो हर ऑपरेशन अपने आप में एक यूनिट होता है। तो उन यूनिट का क्या रोल है हमारी प्रोसेस इंडस्ट्रीज़ में, इसी के ऊपर चर्चा करी जाती है कि आजकल केमिकल इंजीनियरिंग का प्रयोग किसमें हो रहा है, केमिकल प्रोसेस इंडस्ट्रीज़ में होता है, ठीक है। दूसरा क्या है, इंडस्ट्रीज़ में हर प्रकार की मशीन यूज़ की जाती है, इसलिए एक इंजीनियर को प्रोसेस इंडस्ट्रीज़ में प्रयोग होने वाली सभी प्रकार की इंस्ट्रूमेंट एंड मशीन को ऑपरेट करने के योग्य होना चाहिए। मतलब क्या हुआ कि आपको इंडस्ट्रीज़ में आप जा रहे हैं, वहाँ पे ये नहीं कि आप जिस वर्क के लिए अपॉइंट किए गए हैं आपको सिर्फ वही करना है। इन केस कभी कभी इमरजेंसी फंस जाती है तो आपको जो कोई नहीं आया या आपको मशीन के साथ में आपके जो साथ वाली मशीन पे वर्क हो रहा है उसके बारे में भी आपको नॉलेज होनी चाहिए। या ये कह दिया जाए कि एक इंजीनियर को उसकी इंडस्ट्रीज़ में होने वाले अधिकतर मैकेनिकल ऑपरेशन जो कि उसके प्रोडक्ट से रिलेटेड होते हैं उन सभी के बारे में जानकारी होनी चाहिए। फिर तीसरा है आपका यूनिट ऑपरेशन का सिद्धांत वेल अंडरस्टूड रूल पर आधारित होता है, जबकि इस सिद्धांत से इक्विपमेंट की सही जानकारी प्राप्त हो सकती है। वेल अंडरस्टूड रूल का नाम आप इसके अर्थ से ही समझ रहे होंगे कि अच्छी तरीके से किसी भी चीज़ के बारे में हम लोगों को समझ रखना।
ठीक है। फिर आपका जो नेक्स्ट पॉइंट है, एक केमिकल इंजीनियरिंग को उत्पाद और इक्विपमेंट दोनों की डिज़ाइन एंड एफिशिएंसी में सुधार करने के योग्य होना चाहिए। मतलब इसमें इंजीनियर इंजीनियर होना चाहिए था यहाँ पे। उसे अपने प्रोडक्ट के बारे में सही ज्ञान होना चाहिए ताकि प्रोडक्ट को खरीदार के अनुसार बनाया जा सके। क्या मतलब हुआ कि कोई भी इंजीनियर है, वो उसको प्रॉपर नॉलेज होनी चाहिए कि वो क्या बना रहा है और उसमें और क्या क्या सुधार किया जा सकता है अकॉर्डिंग टू द जो हमारा उपभोक्ता होता है या जिसको हमारा माल जिसके लिए वो प्रोडक्ट की सप्लाई कर रहा है। अगर उसके अकॉर्डिंग वो माल बनाएगा तो उसकी बिक्री भी अच्छी रहेगी और उसकी जो नीड है सामने वाले की वो भी पूरी होती रहेगी और वो अपने क्षेत्र में अग्रणी हो जाएगा। ठीक है। फिर आपका, फिर अगला पॉइंट है आपका यूनिट ऑपरेशन के रूल पूर्ण रूप से फिजिक्स मैकेनिक्स के रूल पर आधारित हैं और हमें मान सकते हैं कि एक इंजीनियर इन नियमों को भली भांति पालन करता है। मतलब क्या हुआ कि इसमें जो भी नियम लग रहे हैं मशीनों को ऑपरेट ऑपरेट करने के लिए, मशीनों को चलाने के लिए, कितनी इलेक्ट्रिसिटी चाहिए है, कितना उसको प्रेशर देना है, किस मोमेंट पे, किस एंगल पे उसको मूव कराना है, ये सब आपके पास थ्योरेटिकली मेज़र है पहले से। या ये कहा जाए कि उसको प्रैक्टिकल करके फिर थ्योरेटिकल में चेंज किया गया, फिर आपको यूज़ करने के लिए दिया गया है। वो हाइपोथेटिकल चीज़ नहीं है कि अगर इससे ज़्यादा करेंगे तो ऐसा होगा, या इस ऐसा नहीं हो सकता है कि आप सोचें कि अगर इससे ज़्यादा करके देखें एक बार, जैसे मान लिया कोई भी प्रेशर है उससे ज़्यादा करके देखें तो शायद ये ना हो, वहाँ पे शायद की कोई गुंजाइश नहीं होती है। क्यों? क्योंकि आपका ये जितना भी आपको डेटा दिया जाता है किसी भी मशीन को ऑपरेट करने के लिए, वो सब प्रैक्टिकली प्रूव्ड होता है। अगर आप उसको फॉलो नहीं करेंगे तो वहाँ पे हज़ार्ड्स के चांसेस बढ़ जाते हैं, या फिर हमारा प्रोडक्ट ख़राब हो जाएगा, या फिर किसी भी प्रकार का जान या माल का नुकसान हो सकता है उन नियमों को ना मानने पर। तो इसीलिए ये माना जाता है कि एक इंजीनियर होने के नाते वहाँ पे जो भी वर्क करेगा वो इन नियमों का पालन अवश्य करेगा। फिर अगला है कि इस प्रकार हम देखते हैं कि यूनिट ऑपरेशन प्रोसेस में प्रोसेस इंडस्ट्री के महत्व बहुत ज़्यादा है। इसके द्वारा एक इंजीनियर क्या कर सकता है, अगर इन नियमों को पालन करे वो तो अच्छा प्रोडक्ट प्राप्त कर लेगा। और इस प्रोडक्ट्स के अच्छे गुण होते हैं, ये सस्ते सुसज्जित होते हैं। मतलब क्या हुआ कि यदि इन नियमों को पालन करके हम कोई प्रोडक्ट बनाएंगे तो हमारा जो प्रोडक्ट होगा वो सस्ता भी होगा और उसकी क्वालिटी भी अच्छी होगी। अब अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ कि अगर इन नियमों का पालन करके हम बनाएंगे, जैसे कि आपको बताऊं मैं कि अगर आपको गाड़ी का पिस्टन बनाना है तो अब पिस्टन बनाने के आपके पास कई रास्ते हैं, या तो आप उसकी फोर्जिंग करें या फिर आप उसकी कास्टिंग करें, उसकी मशीनिंग करके भी बनाया जा सकता है। लेकिन एक इंजीनियर होने के नाते आपको क्या चूज़ करना है कि आपको जो प्रोडक्ट बनाना है उसका जो हम लोग इनपुट कॉस्ट है वो कम रहे और हमारा प्रोडक्ट अच्छा और मजबूत बने।
तो उसके लिए आप क्या करेंगे, हमारे पास रास्ते कई हैं पिस्टन बनाने के लिए, लेकिन जो सबसे इफेक्टिव रास्ता है क्या हो गया, कास्टिंग। कास्टिंग में क्या होगा कि आपका, आप मोल्ड लेंगे, मोल्ड में अपने पिस्टन को कास्ट कर देंगे बड़े आराम से। आप अगर सोचिए कि यही आप पिस्टन को आपको मशीनिंग करना हो तो कितना ज़्यादा टाइम लग जाएगा, और उसके इतने छोटे छोटे शेप होते हैं कि आपकी मशीनिंग सही से हो भी नहीं पाएगी, और अगर मान लिया हो भी गई तो वो उतना अच्छा इफेक्टिव पिस्टन नहीं बनेगा। तो फिर हमको पिस्टन बनाने के लिए मशीनिंग की मशीनिंग नहीं करना रहेगा, हम लोगों को फिर कास्टिंग करना रहेगा। इस यही चीज़ इसमें दी हुई है कि आप एक सस्ता प्रोडक्ट इसी प्रकार से बना सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपको एक इंजीनियर होने के नाते पता होता है कि हम लोगों को कौन सा प्रोडक्ट किस प्रकार बनाना है जिससे कि हमारा कॉस्ट कम लगे और आउटपुट अच्छा हो और हमारी क्वालिटी जो सामने वाले को चाहिए हम उसको क्वालिटी मेंटेन रखते हुए प्रोडक्ट अपना दे पाएँ। तो ये आपका था इंट्रोडक्शन वाला चैप्टर। आपका चैप्टर पहला हो गया है, आपको यही कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको ध्यान में रखना है। और अगला चैप्टर जो आपका है कैरेक्टराइजेशन ऑफ सॉलिड, उसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियोस में आपको बताएंगे।